हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं SSC Phase 10 2022 का जो है कैसे फॉर्म को फिल करेंगे, Step by Step मैं आपको जो है लाइव फॉर्म फिल करके बताने वाला हूं। 2000 से ज्यादा पोस्ट पे जो है SSC जो है फेज 10 वैकेंसी जारी कर दिया है। इसका फुल नोटिफिकेशन भी आ चुका है, आप देख सकते हैं। 12 मई से फॉर्म फिलअप स्टार्ट है, 13 जून तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इस वैकेंसी में जो है कई तरह के अलग अलग पोस्ट है। अगर आप केवल मैट्रिक पास हैं तो आपके लिए अलग से पोस्ट है, अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो ग्रेजुएशन बेस पे जो है अलग से पोस्ट है। इसके साथ ही साथ अगर आपने 12वीं क्लास क्वालिफाई किया है तो अलग आपको पोस्ट है। मैं आपको ए टू जेड गाइडलाइंस बताऊंगा कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, किस तरह से पोस्ट को चूज करेंगे, अलग अलग पोस्ट पे कैसे अप्लाई करेंगे। इसके साथ ही साथ फोटो, सिग्नेचर, ये सब चीज हम यहाँ पे जो है एक एक करके आपको बताने वाले हैं। ऑल इंडिया वैकेंसी है फ्रेंड्स, आप किसी भी राज्य से आते हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एससी, एसटी और फीमेल को जो है कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं लगता है यहाँ पे, और बाकी जनरल ओबीसी को जो है सौ रुपये एप्लीकेशन फी यहाँ पे जमा करनी होती है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले क्या करना है, आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है और मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है। आप क्लिक करके इस वेबसाइट पे आके जो है यहाँ से शॉर्ट नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं, एज वेल एज आपको यहाँ पे अप्लाई लिंक और फुल नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो आप जो है यहाँ पे आप आ जाएंगे इस वेबसाइट पे और आपने SSC GD, SSC MTS, CHSL, CGL का फॉर्म आप यहीं से फिल किए होंगे, आप सबको पता है इस वेबसाइट के बारे में। देखिए अगर आप फ्रेश कैंडिडेट्स हैं तो सबसे पहले क्या करेंगे, आप यहाँ पे जो है न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्टर now new user, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको जो है अपना सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा, ये जानकारी भरना होगा कि आपके पास आधार कार्ड है कि नहीं। आप यस करेंगे, आधार संख्या लिखेंगे, उसके बाद से यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे, दोबारा से लिखेंगे। उसको से पूछ रहा है कि आपने कभी अपना नाम चेंज करा है, चेंज किया तो यस करेंगे, नहीं किया तो नो कर देंगे। फिर अपना फादर्स नेम फिर दोबारा से लिखेंगे, फिर मदर्स नेम फिर दोबारा से लिखेंगे, डेट ऑफ बर्थ फिर दोबारा से डेट ऑफ बर्थ को लिखेंगे। फिर यहाँ पे आपको छह नंबर में जो है 10वीं क्लास का एग्जामिनेशन डिटेल्स पूछ रहा है, तो 10वीं क्लास का बोर्ड का नाम यहाँ पे आपको बतानी है। फिर जो है दोबारा से बोर्ड का नाम यहाँ चूज करेंगे, फिर यहाँ पे अपना 10वीं क्लास का रोल नंबर लिखेंगे, दोबारा से लिखेंगे, फिर पासिंग ईयर चूज करेंगे। सब चीज दो दो बार आपको चूज करना है। जेंडर को चूज करेंगे, फिर यहाँ पे लेवल ऑफ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आप कहाँ तक पढ़ाई किए हैं, ग्रेजुएशन किए हैं या 12वीं तक किए हैं या पीएचडी हैं या क्या है, आप अपने अकॉर्डिंग चूज करेंगे। मोबाइल नंबर, दोबारा से मोबाइल नंबर, फिर ईमेल आईडी, दोबारा से ईमेल आईडी, और यहाँ पे आपको राज्य का नाम चूज करना है कि कौन से राज्य से परमानेंट निवासी हैं, तो चूज करेंगे। फिर यहाँ पे आपको सेव करनी है। जिसे आप सेव करते हैं यहाँ पे आपसे एडिशनल जानकारी पूछी जाती है, जैसे यहाँ पे आपका कैटेगरी क्या है, जनरल है या ओबीसी है, एससी एसटी क्या है, नेशनलिटी बताएंगे, बॉडी में एक पहचान बताएंगे। अगर आप विकलांग है तो यहाँ पे यस करेंगे, नहीं है तो यहाँ पे नो कर देंगे। फिर यहाँ पे विकलांगता के बारे में देखिए पूछा जा रहा है, फिर आपकी जानकारी पूछी जा रही है, आपका रेसिडेंस एड्रेस क्या है, तो permanent address, state, district, pin code proper आप फिल करेंगे। अगर दोनों सेम सेम है तो यहाँ पे सेम सेम करेंगे, यस पे क्लिक करके तो सेम सेम हो जाएगा। फिर यहाँ पे आपको जो है सेव कर देना है। सेव जैसे आप करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट करनी है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन करना है, एग्री पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे आपको जो है फाइनल सबमिट करना है। फाइनल सबमिट करने से पहले आपको जो एक टेक ड्राफ्ट पिन प्रिंट आउट आपको जो है निकालनी है और देखना है कि जो भी आपने रजिस्ट्रेशन में जानकारी फिल किया हो सब चीज सही हो है कि नहीं। अगर सब चीज सही है तब आप यहाँ पे फाइनल सबमिट करेंगे। जैसे आप फाइनल सबमिट करेंगे आपको एक मैसेज जनरेट हो जाएगा, आपको जो है एक मेल आ जाएगा। उस मेल आईडी में क्या है आपको फ्रेंड्स जो है एक जो है यूजर आईडी पासवर्ड रहेगा। मोबाइल पे भी मैसेज जरूर आ जाएगा। आप जो है उस यूजर आईडी पासवर्ड के साथ यहाँ पे जो है लॉगिन करेंगे तो यूजर नेम आपको आया होगा, पासवर्ड आया होगा, कैप्चा भर के लॉगिन करेंगे तो तुरंत बोलेगा कि आप अपना पासवर्ड को चेंज करें। पासवर्ड जैसे आप चेंज करेंगे उसके बाद से फ्रेंड्स आपका यहाँ पे जो है आप लॉगिन हो जाएंगे और दोबारा से आपको नया यूजर आईडी पासवर्ड के साथ जो आपने चेंज करा उसके साथ लॉगिन करना है। तो ये जो है रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है जो कि मैंने आपको कवर किया। अगर मान लीजिए आप कभी SSC का फॉर्म फिल किए हैं, जैसे SSC एमटीएस आया था, हवलदार वाला SSC एमटीएस, उसको वजह से सीएचएसएल का आपने पहले कभी फॉर्म फिल किया हो, या फेज 9 वैकेंसी आई थी वो आपने फॉर्म फिल करा हो, या जो है SSC जीडी का फॉर्म फिल किए थे, तो उसी यूजर आईडी पासवर्ड से क्या करेंगे आप लॉगिन होंगे। जो पुराने कैंडिडेट्स हैं तो वो अपना यूजर नेम यहाँ पासवर्ड कैप्चा भर के लॉगिन करेंगे। अगर वो भूल चुके हैं अपना आईडी पासवर्ड तो यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे और अपना जो राज्य का नाम चूज करेंगे और उनके पास जो रजिस्ट्रेशन में मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी दिए थे वो यहाँ पे होनी चाहिए। तो वो कोई एक ऑप्शन को फिल करेंगे, सबमिट करेंगे तो आपको पासवर्ड रीसेट करने का ऑप्शन आ जाएगा, आपको यूजर नेम भी शो कर देगा, रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड भी आपको बनाने का ऑप्शन आ जाएगा। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस तरह से करेंगे। चलिए हमारे पास एक यूजर आईडी है यानी रजिस्ट्रेशन नंबर है, एक पासवर्ड है और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ लॉगिन होता हूँ। तो जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे, देखिए यहाँ पे जो है आपका जानकारी आ जाता है कि फेज 10 2022 सिलेक्शन पोस्ट यहाँ पे जो है आ चुका है। डाउनलोड का भी ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का, पोस्ट डिटेल्स का भी ऑप्शन है। तो अभी आप इस पे क्लिक करेंगे पोस्ट डिटेल्स पे, तो यहाँ पे आपको रीजन वाइज जो है पोस्ट की जानकारी पता चल जाती है। जैसे सेंट्रल में कितना यहाँ पे सीट है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे तो सेंट्रल रीजन में देख सकते हैं कितने तरह के पोस्ट है। वैकेंसी डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे उसकी भी जानकारी आपको पता चल जाती है। तो ये सारे डिटेल्स आप एक बार जरूर चेक कर लेंगे, ठीक है ना, और उसके बाद ही आप कंफर्म करेंगे कि आपको किस जो है रीजन में आवेदन करना है। अब यहाँ पे देखिए आपने एमटीएस का आवेदन करा था तो उसकी भी जानकारी यहाँ शो हो रही है, सीएचएसएल वाला शो हो रही है, तो सब चीज शो होता है यहाँ पे। आपका हिस्ट्री भी शो करेगा, एप्लीकेशन हिस्ट्री कि आपने कौन कौन से अभी तक फॉर्म फिल किए थे। चलिए हम यहाँ पे करते हैं अप्लाई वाले पे क्लिक, यहाँ पे फेज 10 अप्लाई नीचे देखिए इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपकी सारी जानकारी यहाँ पे शो होगी जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त जानकारी दिया था। यहाँ पे आपको जो है अपना रीजन चूज करना है कि आप कौन से रीजन से आवेदन करना चाहते हैं। तो जो मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप चेक करेंगे कि किस रीजन में जो है कितना सीट है और कौन से पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, और जो आपने क्वालिफिकेशन चूज किया था उसी क्वालिफिकेशन के अनुसार आपको जो यहाँ पे चूज करना है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे सेंट्रल रीजन चूज करते हैं और यहाँ पे पोस्ट कोड ऑटोमेटिक आ जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पे। और ये पोस्ट कोड कैसे कंफर्म करेंगे कि ये वाला जो पोस्ट कोड है वो SSC एमटीएस के लिए या असिस्टेंट के लिए है या रेडियो के लिए, जिसके लिए किसके लिए है, हम यहाँ पे समझेंगे कि C R one one five double two किसके लिए है। तो इसके लिए क्या करना होगा फ्रेंड्स, यहीं पे लोग मिस्टेक करते हैं, यहाँ पे आपको समझना जरूरी होगा, नहीं तो आप मिस्टेक करेंगे फिर आपका कोई भी फॉर्म फिल करने का फायदा नहीं होगा, भोकस चला जाएगा, समझ लीजिए। आप क्या करेंगे, नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेंगे एक बार। नोटिफिकेशन के पेज नंबर जो है आप बिल्कुल नीचे आ जाएंगे, सबसे नीचे आपको आना है। देखिए ये जो है इस पे आ जाना है आपको और एक बार इसको जो है अच्छे से पढ़ लेना है, समझ लेना है। देखिए यहाँ पे C R one zero one double two का मतलब हो गया, देख रहे हैं पोस्ट, और वही चीज यहाँ पे भी खुल रहा है, देख रहे हैं यहाँ पे, देख रहे हैं सब चीज वही खुल रहा है कि सेंट्रल रीजन में पोस्ट कोड क्या रहेगा। तो सेंट्रल रीजन में जो है कितने तरह के वैकेंसीज है और किस कैटेगरी में कितना सीट है ये भी यहाँ पे दिखाया गया है। जैसे मान लीजिए एसटी में आप आवेदन कर रहे हैं और एसटी में यहाँ पे सीटें नहीं है तो कोई फायदा नहीं आवेदन करने से। तो वैकेंसी जो है बहुत कम है और सेंट्रल वाइज मतलब रीजनल वाइज यहाँ पे वैकेंसी को बताई गई है। तो आप यहाँ पे ध्यान से आवेदन करेंगे, आपके अपने कैटेगरी में सीट जरूर होना चाहिए। जैसे ग्रेजुएशन लेवल पे सेंट्रल रीजन में देख सकते हैं सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट की वैकेंसी है और यहाँ पे नेशनल रिसर्च लेबोरेटरी में आपको वैकेंसी लगने की लखनऊ में, देख रहे हैं इसमें एज भी बताया गया है। यहाँ हायर सेकेंडरी ये बारहवीं पास के लिए है, तो आप यहाँ पे कंफर्म करेंगे इसी तरह से। यहाँ पे देख सकते हैं कि फार्मासिस्ट का वैकेंसी है, बारहवीं पास बोला गया है और कहाँ मेरठ में इसकी वैकेंसी लगने वाली है, central government health scheme Meerut में। तो आप इस तरह से कंफर्म करेंगे और उसके सामने यहाँ पे देखिए उसका कोड दिया हुआ है, तो आप कोड को कंफर्म करेंगे कि आप कौन से कोड के लिए अप्लाई कर रहे हैं। ये मान लीजिए ये मैट्रिकुलेशन पे है और इसका जो पोस्ट का नाम है laboratory assistant junior medical laboratory technologist, और इस कोड का नाम ये है और यहाँ पे जो है ये वैकेंसी का लोकेशन है और कितना सीट है यहाँ पे देख सकते हैं बताई गई है। तो आप जिस भी रीजन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप फ्री हैं, जहां भी रीजन में आवेदन करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन आपको जो है सोच समझ के यहाँ पे जो है पोस्ट की चॉइस करनी है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे कैसे आप पोस्ट की चॉइस कर सकते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे ये वाला चूज किए तो यहाँ पे आ गया पोस्ट का नाम और लेवल ऑफ द पोस्ट यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे चूज करेंगे और उसका पोस्ट का नाम और यहाँ पे डिटेल्स जो है खुल के आएंगे। समझ में आ गया फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पे ग्रेजुएशन है और मैंने मिनिमम क्वालिफिकेशन भरा है बारहवीं, तो फिर आप ग्रेजुएशन वाले पोस्ट पे कैसे अप्लाई करेंगे? तो इस चीज को भी आपको समझना है जरूर कि आप जो है ऐसा ही पोस्ट चूज करेंगे जो दसवीं क्लास पास, बारहवीं पास पे है या दसवीं पास पे है, तो दसवीं वाला ही पोस्ट यहाँ पे चूज करनी है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि essential qualification experience related to the post has been read by me, ये आपको टिक कर देनी है कि आपने जो सारी जानकारी पढ़ा हुआ है, आपने नोटिफिकेशन पढ़ा हुआ है, क्वालिफिकेशन पढ़ा हुआ है या एक्सपीरियंस जो भी मांग रहे हैं वो आपने पढ़ा हुआ है। यहाँ पे आपको एग्जाम सेंटर चॉइस करनी है, जो भी आपका नियरेस्ट एग्जाम सेंटर पड़े आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जो भी है तीन प्रेफरेंस को प्रेफर करेंगे, एक कहीं पड़ेगा आपका एग्जाम। फिर पूछ रहा है क्या आप कहीं एक्स सर्विसमैन है, अगर हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो यहाँ पे नो करेंगे। अब यहाँ पे देखिए अगर होते तो यस करके आपको सारी जानकारी बतानी होती कि कब आपने ज्वाइन करा, क्या क्या चार्ज, डिस्चार्ज कब हुए थे। फिर डायरेक्टली आपको नीचे आना है और यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आप जो एज में छूट लेना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए आप समझा देते हैं आपको यहाँ पे, जैसे मान लीजिए आप जो है लाइब्रेरी क्लर्क के लिए आवेदन करना चाहते हैं, अठारह से पच्चीस वर्ष इसकी उम्र है रखा गया, मैट्रिक पास पे है, तो अठारह से पच्चीस है और पच्चीस से आपकी उम्र ज्यादा है तो आप यहाँ पे छूट ले सकते हैं यस पे क्लिक करके, अगर आप में ये वाला ऑप्शन खुल के आ रहा है तो, क्योंकि S C S T O B C को जरूर ये ऑप्शन आएगा। अगर आपकी उम्र पच्चीस से ज्यादा हो चुकी है तो आप यहाँ पे यस करके जो है एज में छूट लेंगे कि आप किस तरह का जो है छूट लेना चाहते हैं। देख रहे हैं यहाँ पे, तो हम यहाँ पे नो कर देते हैं। अब यहाँ पे आपको जो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन, तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन देखिए यहाँ पे आपने जो पोस्ट चॉइस किया हुआ है फार्मास्यूटिकल, तो यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पे देखिए इंटरमीडिएट आएगा और बोला जा रहा है कि आप जो है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होने चाहिए। तो ये भी आपको चॉइस करना है कि अगर आप मान लीजिए बायोलॉजी से नहीं पढ़े हैं और आपने फॉर्म फिल कर दिया तो फिर गलती हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। और ये भी बोला गया कि diploma in pharmacy from recognised institute, मतलब बारहवीं के साथ साथ डिप्लोमा भी बोला गया फार्मेसी में, तो ये आप इस पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर मान लीजिए आप यहाँ पे चूज किए तो इसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे मान लीजिए गलती चूज कर लिए तो आप यहाँ से जो है सेंट्रल रीजन को हटाएंगे और यहाँ से फिर से चूज करेंगे दूसरा कोई पोस्ट, जैसे एमटीएस लेडी। अब देखिए ये लेडी की वैकेंसी है, लेडी मेडिकल अटेंडेंट, तो आप जनरल, आप जो है जेंट्स हैं तो फिर आवेदन करेंगे तो ये भी फॉर्म बोगस हो जाएगा आपका। तो इस चीज को आपको समझना है। अब यहाँ पे देखिए मैट्रिक आ गया और certificate in first aid from central government state, तो ये आपको यहाँ पे चूज करना है। फिर यहाँ पे बोर्ड का नाम चूज करना है और फिर आपको जो है indicate your highest educational qualification, highest कहाँ तक आपने पढ़ाई करा है वो भी आप यहाँ पे क्या करेंगे बता देंगे। जैसे ग्रेजुएशन किया तो ग्रेजुएशन भी आप यहाँ पे बता सकते हैं, या केवल बारहवीं तक ही आपने हाईएस्ट क्वालिफिकेशन किया तो बारहवीं भी आप यहाँ पे बता सकते हैं। तो ये चीज आपको अच्छे से चॉइस करनी है, समझ में आ गया फ्रेंड्स। अब यहाँ पे जो है आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपसे पूछ रहा है डिटेल्स ऑफ वर्क एक्सपीरियंस, क्योंकि यहाँ पे किस कुछ वैकेंसी में वर्क एक्सपीरियंस मांग रहा है तो आपको वर्क एक्सपीरियंस देना जरूरी है, ठीक है। किसी किसी में नहीं मांग रहा है तो आप इसे छोड़ सकते हैं। फिर आपको नीचे आनी है, यहाँ पे आपको जो फोटोग्राफ को अपलोड करनी है, तो फोटोग्राफ जो है बहुत ही सिंपल रखा गया है। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सैंपल आपको देखिए यहाँ पे खुल जाएगा। ये देख सकते हैं सबसे ऊपर वाला जो एक्सेप्टेबल फोटोग्राफ है, इस तरह से आपको इस बार जो है ना ही डेट ना ही नाम, ये सब कुछ नहीं मेंशन करना है। सिंपल आपको जो है फोटो इस तरह से रखना है। इस तरह से देख सकते हैं यहाँ पे एक्सेप्टेबल फोटोग्राफ क्या है, आप इस इसी तरह के फोटोग्राफ को चूज करेंगे। और यहाँ पे आपको डिक्लेयर कर देना है कि whether the photograph has been taken after ग्यारह दो दो हजार बाईस, आपको यस कर देना है। उसी तरह से सिग्नेचर जैसे आप करते हो यहाँ पे चूज कर लेंगे। फिर यहाँ पे इसको एग्री करेंगे और इस कैप्चा को भर के प्रीव्यू वाले बटन पे आपको क्लिक करनी है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको जो है प्रीव्यू खुल के आ जाता है कि आप एक बार वेरीफाई करेंगे कि जो भी आपने जानकारी फिल करा है वो आप सब चीज सही सही भरे हुए हैं, ठीक है ना। तो एक बार जरूर चेक कर लेंगे। अगर कुछ भी मिस्टेक है तो आप यहाँ पे जो है एडिट या मॉडिफाई करेंगे, नहीं मिस्टेक है तो आप यहाँ पे फॉर्म को सबमिट करेंगे। फॉर्म को सबमिट करते ही इस तरह से ऑप्शन आएगा पॉपअप, आपको पढ़ना है, फिर आपको ओके करना है। ओके जैसे क्लिक करेंगे ये बोल रहा है कि फॉर्म इज रिसीव्ड, आपका फॉर्म जो है रिसीव्ड हो चुका है। Contents not verified, do you want to process for payment. अब आपको क्या करना है, आपको अपना पेमेंट प्रोसेस करना है। आप यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे। अगर आप यहाँ पे भी प्रिंट करना चाहते हो तो प्रिंट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि अगर मान लीजिए आप एस सी एस टी या फीमेल होते तो आपको डायरेक्टली यहाँ पे जो है प्रिंट करने का ऑप्शन आता है, ये do you want to process for payment का ऑप्शन नहीं आता है। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, यस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप यस पे क्लिक करेंगे इसको आपको जो है you have not applied for this examination आपको क्लोज करना है। और यहाँ पे देख सकते हैं पेमेंट का ऑप्शन आ गया। आप आपको क्या करेंगे, पेमेंट पे क्लिक करेंगे।
उसके बाद यहाँ पे आपको ऑनलाइन का ऑप्शन चूज करना है और यहाँ पे सबमिट करना है। इसके बाद से आपको जो है पेमेंट गेटवे का ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पे आपसे जो भी ऑप्शंस हैं, कार्ड का है, नेट Banking का है, अदर पेमेंट मोड का है, तो इसमें से कोई भी पेमेंट गेटवे को चूज करेंगे और उसके बाद से फ्रेंड्स क्या करेंगे, आप जो यहाँ पे फॉर्म को लास्ट मतलब कर देंगे और लास्ट जैसे ही कर देंगे फ्रेंड्स तो उसके बाद आपको जो है फाइनल प्रिंट आउट निकाल के रख लेनी है। उसके बाद आपको कोई भी इसके आगे प्रोसेस नहीं है। अब जब आप मान लीजिए पेमेंट कर रहे हैं और आपका जो है फॉर्म फंस गया, मतलब जो है चार्ज कट गया और फाइनल सबमिट नहीं हुआ, तो उस केस में आपको वेट करना है और एप्लीकेशन वेरीफाई करना है। कैसे वेरीफाई करते हैं तो ये समझिए। तो पेमेंट स्टेटस को चेक करने के लिए आपको फिर से लॉगिन होना होगा और यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन स्टेटस का ऑप्शन है और पेमेंट स्टेटस का भी ऑप्शन है। तो आप यहाँ पे पेमेंट स्टेटस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शो हो जाएगा कि आपका पेमेंट कंप्लीट है कि इनकम्प्लीट है और पेंडिंग भी है तो यहाँ पे दिखाएगा। अगर मान लीजिए ट्रांजैक्शन हो चुका है तो यहाँ पे रेफरेंस नंबर भी यहाँ पे दिखाएगा। तो इस तरह से क्या करेंगे, आप जो अपना पेमेंट को ट्रैक कर सकते हैं और यहाँ से जो है आप वेरीफाई कर सकते हैं। और वहाँ पे जो है क्रॉस वेरिफिकेशन भी ऑप्शन आता है, जो आप यहाँ पे क्रॉस वेरिफिकेशन भी देखिए यहाँ पे है डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट, इस पे क्लिक करेंगे तो आप जो है डबल वेरिफिकेशन करेंगे तो वो जो है पेमेंट आपका जो है सक्सेसफुली होगा तो सक्सेसफुली हो जाएगा, नहीं तो आपके अकाउंट में रिटर्न आएगा तो दोबारा से आपको पेमेंट करना होगा, लेकिन आपको 12 से 48 घंटा वेट करना होगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये जो है एप्लीकेशन फॉर्म है SSC phase 10 form का। उम्मीद करता हूं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए, चैनल पहली बार चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। कोई भी डाउट्स है, कमेंट है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। Thank you for watching. जय हिंद।